जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार agri station में। दोस्तों, UPCATET के एग्जाम को लेकर, इसके फॉर्म फिलिंग डेट को लेकर और कंडक्टिंग यूनिवर्सिटी को लेकर काफ़ी चर्चाएँ हो रही थी। काफ़ी छात्रों ने कमेंट करके पूछा भी था कि इसका फॉर्म कब से फिलअप होगा और कौन सी यूनिवर्सिटी कंडक्ट कराएगी, एग्जाम कब होगा, काउंसलिंग कब होगा, सारी बातों पर चर्चा करने वाले हैं। सब कुछ आपके सामने है, वीडियो में लास्ट तक बने रहेंगे, आपको यहाँ से पूरा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर लें। इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोज आप सभी तक पहुंचते रहेंगे। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए, जो UPCATET का एग्जाम है वो आप सभी को पता होगा, हर साल कंडक्ट कराया जाता है और चार यूनिवर्सिटी जो हैं वो चार यूनिवर्सिटी आपस में मिलकर कंडक्ट कराती हैं। मतलब कोई ना कोई एक यूनिवर्सिटी मेजबान यूनिवर्सिटी बनती है, वो एग्जाम को कंडक्ट कराती है। लेकिन सबसे खुशखबरी की बात यह है कि इस बार चार यूनिवर्सिटी की जगह जो है उत्तर प्रदेश में पांच यूनिवर्सिटी शामिल हैं। पांच यूनिवर्सिटी जो हैं, पांच विश्वविद्यालय agriculture की शामिल हो गई हैं। जो पांचवा विश्वविद्यालय है वो कौन सा है? कुशीनगर में जो बना अभी नया विश्वविद्यालय agriculture का, वो भी इस बार UPCATET के एग्जाम में शामिल हो रहा है। उसमें तीस सीटें हैं। वो सारी बातें हम लोग चर्चा करने वाले हैं। चलिए स्टार्टिंग से एक बात देखते हैं क्या कहा गया है पेपर के माध्यम से। देखिए, इसमें कहा गया है उत्तर प्रदेश संयुक्त कृषि एवं प्रौद्योगिकी प्रवेश पत्र प्रवेश परीक्षा UPCATET 2024 की मेजबानी इस बार सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिवर्सिटी करेगी। आप सभी को पता ये रहा होगा कि इस बार सीएसए यूनिवर्सिटी को कराना था जो एग्ज़ाम है, लेकिन इस बार कुछ कारणों की वजह से सरदार वल्लभ भाई पटेल मेरठ यूनिवर्सिटी जो है एग्ज़ाम को कंडक्ट करा रही है। मैंने आप सभी को पहले ही बता दिया था कि इस बार सीएसए यूनिवर्सिटी के चांसेस ना के बराबर हैं कराने के एग्ज़ाम, क्योंकि आ, कुछ कारण थे जिसकी वजह से ये अनुमान लगाया जा रहा था कि इस बार सीएसए यूनिवर्सिटी कंडक्ट नहीं कराएगी। तो इस बार सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिवर्सिटी कंडक्ट करा रही है एग्जाम। जब ये एग्जाम कंडक्ट कराती है तो इसका लेवल क्या होता है, सारी बातें हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, कहाँ से क्वेश्चन पुटअप होते हैं, इन सभी पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे। आगे बात करें अगर तो यह प्रवेश यह, यह परीक्षा प्रदेश के 11 शहरों में 11 शहरों में 6 और 7 जून को होगा। याद रखेंगे 6 और 7 जून को आपका एग्जाम डेट भी क्लियर हो चुका है। आगे इसमें लिखा गया है कि उत्तर प्रदेश में पांच कृषि विश्वविद्यालय हैं, प्रेजेंट टाइम में पांच हो गए हैं, जिसमें कृषि विश्वविद्यालय मेरठ के अलावा नरेंद्र देव जो अयोध्या में है, सी एस ओ यूनिवर्सिटी जो कानपुर में है, बांदा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी जो बांदा में है, और जो नया खुला है हाल ही में खुला महात्मा बुद्ध कृषि विश्वविद्यालय कुशीनगर में शामिल है। ये सभी पांचों जो है यूनिवर्सिटीज UPCATET के एग्जाम में शामिल होने हैं। पांचों विश्वविद्यालय के लिए UPCATET परीक्षा इस बार कृषि कृषि विश्वविद्यालय मेरठ को करानी है। कृषि विश्वविद्यालय कुशीनगर में sugar cane science and technology में 30 सीटों पर प्रवेश भी UPCATET से ही होंगे। यानी कि इस बार जो मेरठ जो कुशीनगर में खुला हुआ है यूनिवर्सिटी, उसमें 30 सीटें हैं और किसकी हैं वो? तो sugar cane science and technology की 30 सीटें हैं। छात्र 17 मार्च से 7 मई तक ऑनलाइन फॉर्म भर सकेंगे। यानी कि आपका जो फॉर्म फिलिंग डेट है वो भी बता दिया गया है, 17 मार्च से लेकर 7 मई तक आप फॉर्म भर सकते हैं। काफ़ी लंबा टाइम है, फिलहाल टाइम का वेट नहीं करेंगे, फॉर्म स्टार्ट होगा आप भर देंगे उसको। लास्ट डेट का वेट करेंगे, कहीं वेबसाइट वगैरह बिजी हो गई तो आपका फॉर्म जो है पढ़ने में दिक्कत हो जाएगी, इसलिए टाइम का वेट नहीं करेंगे, स्टार्टिंग में ही फॉर्म को अप्लाई कर देंगे और जो है अपना पढ़ाई करेंगे। ऑनलाइन फीस जमा करने की अंतिम तिथि 8 मई तक हो है। आवेदन फॉर्म में नौ से चौदह मई तक संशोधन कर सकते हैं। सात मई से प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकेंगे। सात मई के बाद आप प्रवेश पत्र अपना डाउनलोड कर सकेंगे। आगे उन्होंने बताया भाई कि छः छः जून को वो ग्रेजुएशन वालों का होगा, यानी जो बीएससी छात्र जो बीएससी में एडमिशन लेना चाहते हैं उनका एग्जाम छः मई को होगा। और जो एमएससी, पीएचडी और एबीएम वाले हैं, एग्री बिजनेस मैनेजमेंट वाले हैं और पीएचडी वाले और एमएससी वाले, इन सभी का एग्जाम जो है सात जून को कंडक्ट कराया जाएगा। बीएससी वालों का छः जून को, एमएससी, पीएचडी और एबीएम का सात जून को कंडक्ट कराया जाएगा। अब ग्यारह शहर जो हैं वो कौन-कौन से हैं? अच्छा, यहाँ पर इन्होंने ये भी बता दिया है कि जो आपका एग्जाम का परिणाम है यानी कि रिजल्ट है वो कब घोषित किया जाएगा। तो 22 जून को आपका रिजल्ट घोषित किया जाएगा। 27 जून से आपका काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगा। बहुत अच्छी बात इन्होंने पूरी सब कुछ डिटेल में बता दिया है कि 22 जून को यानी कि आपका 6 और 7 जून को एग्जाम होगा, 22 जून को आपका रिजल्ट घोषित होगा, 27 जून से आपकी काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। अब आगे बताया कि 11 शहरों में जो है एग्जाम कराया जाएगा। अब 11 शहर कौन-कौन से हैं? उसमें अयोध्या, आगरा, बरेली, बांदा, कानपुर, मेरठ, बनारस, आजमगढ़, झांसी, लखनऊ, गोरखपुर। ये 11 सिटी में इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। जहाँ जो भी सिटी आपके आसपास में हो वो आप उसमें फिल कर देंगे।
आगे फीस के बारे में भी इन्होंने बता दिया है। फीस बताया है कि जो भी E W S, O B C और जनरल के छात्र होंगे उनका साढ़े तेरह सौ रुपये फीस लगेगा। जो एस सी, एस टी और फीमेल स्टूडेंट होंगे उनका ग्यारह सौ रुपये फीस लगेगा। ठीक है, तो ये रहा पूरा डिटेल इन्फॉर्मेशन UPCATET के एग्ज़ाम के बारे में इस बार का। इन्फॉर्मेशन कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।